डियर स्टूडेंट्स नमस्कार। आइए देखते हैं कि किसी एरेज के डेटा को हम पॉइंटर से कैसे एक्सेस करते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं विदाउट वेस्ट टाइम। तो जैसा कि हम जानते हैं स्टूडेंट्स कि जो पॉइंटर होता है वह पॉइंटर किसी जो है वैल्यू को स्टोर नहीं करता, बल्कि पॉइंटर एड्रेस को स्टोर करता है। इसीलिए जो है पॉइंटर चाहे किसी भी टाइप का है होता है, उसका जो साइज होता है वह इक्वल होता है। जबकि हमारा जो डेटा वैल्यूज होती हैं अलग-अलग वेरिएबल के लिए जो मेमोरी का साइज होता है वह अलग-अलग होता है। तो आइए स्टार्ट करते हैं, एक एग्जाम्पल से समझते हैं। Okay, pointer store address rather than data. That's why, that's why pointer of any type, pointers of any type have equal size of memory. Okay, consider an array int a5. एक एरे लेते हैं स्टूडेंट्स जिसका साइज है फाइव। फाइव साइज है तो मान लेते हैं इसमें फाइव सेल है। आप जानते हैं एरे के केस में जो डेटा होता है वह कॉन्टिग्यूअस मेमोरी सेल्स होते हैं, कॉन्टिग्यूअस मेमोरी सेल्स।
एरे का नाम ए, इसका starting index zero, one two three four. Starting address को बेस एड्रेस। नेक्स्ट एड्रेस कितना होगा, वह एक सेल कितना मेमोरी लेता है उस पर डिपेंड करता है। हमने मान लिया कि यहाँ पर जो डेटा है एक सेल जो है टू बाइट्स मेमोरी कंज्यूम कर रहा है। तो since pointer hold address rather data. Okay students, pointer holds data, इसलिए एक पॉइंटर डेटा, इसलिए एक पॉइंटर क्रिएट करते हैं स्टूडेंट। डेटा, डेटा हमारा इंटीजर टाइप का है तो पॉइंटर हम क्या करेंगे, उसी टाइप का एक पॉइंटर क्रिएट कर रहे हैं। और लूप चलाने के लिए एक वेरिएबल आई लेते हैं और पीटीआर असाइनमेंट बाय क्या, address of A zero. Okay, pointer हमारा जो है बेस एड्रेस को होल्ड करता है। जब हम किसी एरे को पॉइंटर से एक्सेस करना चाहते हैं स्टूडेंट्स, तब हम क्या करेंगे, एक एरे बना ले रहे हैं A zero one two three four, और इसका जो पी टी आर, इसका जो बेस एड्रेस है, स्टार्टिंग इंडेक्स जीरो वाले सेल का जो भी एड्रेस होगा वह एरे का बेस एड्रेस होता है। इसे हम कहते हैं बेस एड्रेस। बेस एड्रेस जो है हेक्साडेसिमल कोड वैल्यू होता है, लेकिन हमने सिंप्लिसिटी और मशीन डिपेंड होता है, इसलिए इसको समझने के लिए हमने मान लिया स्टार्टिंग एड्रेस वन थाउजेंड, नेक्स्ट कितना होगा वन थाउजेंड टू या four, depends on machine bit length. तो four six eight. तो मान लेते हैं स्टूडेंट्स यहाँ पर स्टार्टिंग एड्रेस हो गया वन थाउजेंड। तो अब देखिए ध्यान से, यदि हम पॉइंटर से सेल में वैल्यू स्टोर करना चाहते हैं तो देखिए क्या करेंगे। इसके लिए वैल्यू एट ऑपरेटर अप्लाई करते हैं। वैल्यू एट ऑपरेटर क्या होता है? एस्ट्रिक सिंबल जब हम किसी पॉइंटर से पहले लगाते हैं तो मशीन उसको वैल्यू एट ऑपरेटर की तरह जो है बिहेव करता है। ओके, तो जैसे स्टूडेंट मान लेते हैं कि पीटीआर से पहले एस्ट्रिक सिंबल लगाया, पीटीआर से पहले एस्ट्रिक पीटीआर, तो वैल्यू एट एड्रेस मान लेते हैं कि फर्स्ट एड्रेस पर हम जहाँ टेन स्टोर करना चाहते हैं तो ऐसे देंगे। ओके स्टूडेंट्स, अब इसके बाद नेक्स्ट सेल में कैसे जाएंगे, पीटीआर प्लस वन करेंगे। तो इसके लिए स्टूडेंट राइट करेंगे, पॉइंटर का मूवमेंट करेंगे, पीटीआर प्लस प्लस। अब वैल्यू एट पीटीआर ट्वेंटी दिया, फिर PTR plus plus, value at PTR thirty दिया, again PTR plus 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 मतलब है जो पॉइंटर स्टार्टिंग से जिस सेल को रिफर कर रहा है उसके बाद पीटीआर प्लस प्लस करेंगे तो अगले सेल को रिफर करेगा। ओके, अब पीटीआर फोर्टी दिया, again PTR plus plus, PTR plus plus means pointer movement by one block, one cell. Again PTR equal assignment fifty दिया। ओके स्टूडेंट्स, तो इस तरह से हमारा जो सेल होगा फर्स्ट सेल में आ जाएगा टेन, सेकेंड में ट्वेंटी, थर्ड में थर्टी, फोर्थ में फोर्टी एंड लास्ट में फिफ्टी। इनका index zero one two three four.
one thousand two, one thousand four, one thousand six, one thousand eight. Okay students, अब यहाँ पर आप देख रहे हैं कि जब P T R plus one कर रहे हैं तो यह हमारा जो पॉइंटर का जो मूवमेंट है फर्स्ट सेल से जो है सेकेंड सेल की तरफ जा रहा है। अगेन प्लस वन कर रहे हैं तो अगले सेल, अगेन करेंगे तो अगले सेल, अगेन करेंगे तो अगले cell. P T R plus plus means pointer का जो भी ब्लॉक है प्लस करेंगे तो अगली ब्लॉक में जाएगा और माइनस करेंगे तो उसके प्रीवियस ब्लॉक में मूवमेंट करेगा। तो स्टूडेंट्स यहाँ पर हमने देखा कि आप यहाँ पर ऐसे करके इस तरह से हम किसी भी एरे में पॉइंटर के हेल्प से वैल्यू को असाइन कर सकते हैं और असाइंड वैल्यू को हम प्रिंट भी कर सकते हैं। देखिए कैसे करेंगे स्टूडेंट्स, इसको हम चाहें तो इसको लूप लगा करके किया जा सकता है स्टूडेंट्स। तो आइए देखते हैं, अगर आपको लूप लगाना है तो देखिए सबसे पहले फॉर लूप अप्लाई करेंगे। आई की वैल्यू जीरो, आई इंडेक्स कहाँ तक हो रहा है स्टूडेंट, आई प्लस प्लस। अच्छा, अगर ऐसा एक प्रॉम्प्ट लिख दें जो वैल्यू हमने दिया है, एंटर एन इंटीजर वैल्यू। अच्छा, स्कैनर फंक्शन की सहायता से वैल्यू लेते हैं स्टूडेंट्स, तो यहाँ पर percent D P T R plus I, ठीक है। तो इस तरह से भी हम क्या कर सकते हैं स्टूडेंट, कीबोर्ड की सहायता से वैल्यू लेना है तो आप एक प्रॉम्प्ट देंगे पी टी आर प्लस आई करके आप वैल्यू को स्पेसिफिक एड्रेस पर दे सकते हैं और दी हुई वैल्यू को आप अगेन लूप लगा करके I less than four or equal to four I plus plus और वैल्यू को आप प्रिंट भी कर सकते हैं। Value at operator P T R plus I कर दे रहे हैं क्योंकि हम प्लस वन प्लस वन करते जा रहे हैं स्टूडेंट्स। तो इसके लिए हम एक फिक्स्ड फाइनाइट लूप अप्लाई कर रहे हैं जिसका नाम है फॉर, और फॉर में यहाँ पर दे देते हैं पी टी आर प्लस आई। तो एरे की वैल्यू जो भी है हम पॉइंटर के थ्रू जो है यहाँ पर कीबोर्ड से प्रोवाइड कर रहे हैं सेल में डेटा, और यहाँ पर प्रोवाइडेड सेल डेटा को हम एक्सेस कर ले रहे हैं प्रिंट मेथड से स्क्रीन पर। ओके स्टूडेंट्स, तो इस तरह से हम जो है pointers के थ्रू किसी एरे में डेटा को दे सकते हैं और दिए हुए डेटा को हम प्रिंट कर सकते हैं। ओके स्टूडेंट्स, तो आइए इसका एक जो है प्रोग्राम लिख लेते हैं। कैसे प्रोग्रामिंग भाषा लिखेंगे स्टूडेंट। तो हैच लिखा I N C L U D S T D O dot H दिखाई दे रहा है। इंट मेन, यहाँ पर एक एरे बनाया, साइज फाइव दिया, पॉइंटर भी उसी टाइप का, लूप चलाने के लिए एक वेरिएबल आई ले लिया, पॉइंटर असाइनमेंट कर दे रहे हैं, एरे का जो भी एड्रेस है, क्योंकि हमारा पॉइंटर के थ्रू हम जो है एरे के सेल को एक्सेस करना चाहते हैं। और यहाँ पर स्टूडेंट्स एक लूप चलाया, I zero I less than or equal to four I plus plus, एक मैसेज दे दिया enter int value, scanf method लगाया स्टूडेंट्स, और यहाँ पर डेटा इंटीजर टाइप है, एड्रेस सॉरी पॉइंटर खुद एड्रेस होता है इसलिए यहाँ एड्रेस ऑपरेटर कोई ज़रूरत नहीं है, pointer plus I. Okay students, इसके बाद डेटा लेने के बाद सेम लूप लगा करके हम इनपुट डेटा को डिस्प्ले करा सकते हैं। ओके स्टूडेंट्स, अब वैल्यू ऑपरेटर लगाएँगे P T R plus I return zero main close. Okay students, तो इस वीडियो लेक्चर में स्टूडेंट इतना ही। अगर आपको मेरा वीडियो लेक्चर समझ में आया स्टूडेंट तो आप लाइक सब्सक्राइब कमेंट जरूर करें, जिससे हमें पता भी चले कि आप पढ़ भी रहे हैं कि नहीं पढ़ रहे हैं। Okay students, thank for watching.